नमस्कार बच्चों, मैं विशाल भाटी एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपका o2ndigitaleducation में। और आज हम लेके आए हैं क्लास 11th की फिजिक्स की क्लास सेकंड, जो रिलेटिव वेलोसिटी के ऊपर डिपेंड है। लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि वेक्टर्स और स्केलर क्वांटिटीज किस तरीके की होती है और उनमें क्या-क्या डिफरेंसेस हमें देखने को मिलते हैं। तो आइए चलते हैं relative velocity in plane. Last chapter जो हमने किया था chapter 2 motion in a straight line, उसमें भी हमने जिक्र किया था रिलेटिव वेलोसिटी का। तो रिलेटिव वेलोसिटी की बात क्या होती है, जब कोई दो ऑब्जेक्ट्स होते हैं और आपस में हम उनकी वेलोसिटीज को कंपेयर करके देखते हैं तो उसी को बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी, कि किसी की वेलोसिटी दूसरे के रेस्पेक्ट में कम है या ज़्यादा है, तो उसी को बोलते हैं हम रिलेटिव वेलोसिटी। जब हम motion in a straight line की बात करें तो उसमें एक ही डायरेक्शन में मोशन हो रहा था। जैसे मान लो नॉर्थ से साउथ की डायरेक्शन में मोशन हो रहा है, तो कोई भी दो बॉडीज हैं वो एक ही डायरेक्शन में मूव कर रही है, तो उनको बोलते थे रिलेटिव वेलोसिटी। मतलब कि ये कोई बॉडी ए है, ये कोई बॉडी बी है, तो बॉडी ए का जो मोशन है वो बी के रेस्पेक्ट में क्या है उसी को बोलेंगे रिलेटिव वेलोसिटी, ठीक है। और बी का ए के रेस्पेक्ट में क्या है उसे बोलेंगे relative velocity B with respect to A. तो ये तो था हमारा motion in a straight line में। मोशन इन अ प्लेन की बात करें तो हमें पता है कि प्लेन में क्या आते हैं, दो एक्सिस आ जाते हैं, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस की बात करूं तो इसमें डायरेक्शन भी हमारे साथ कम से कम दो डायरेक्शन चलेंगी, ठीक है। तो रिलेटिव वेलोसिटी की बात करूं, कोई एक बॉडी है ए, ठीक है, वो किसी एक्सिस में ट्रेवल कर रही है मान लो इस तरीके से, ठीक है। कोई बी बॉडी है ये, वो मोशन जब कर रही है तो उसका कोई मोशन है इस तरीके से, ठीक है। अब इनके बीच में कुछ डिफरेंसेस क्रिएट हो रहे हैं कि इनके फाइनल पोजीशंस में, इनिशियल पोजीशन में जो भी डिफरेंसेस है उसके रेस्पेक्ट में हम क्या बोलेंगे, इनका Relative Motion बोलेंगे या रिलेटिव वेलोसिटी बोलेंगे, ठीक है जी। स्टार्ट करते हैं डेली एग्जाम्पल जो लाइफ में हम देखने को मिलते हैं उन एग्जाम्पल से स्टार्ट करेंगे रिलेटिव वेलोसिटी को। पहली चीज है रेन, ठीक है। रेन जब होती है तो उसकी डायरेक्शन क्या होती है, टुवर्ड्स, टुवर्ड्स अर्थ, ठीक है, या फिर हम बोल सकते हैं डाउनवर्ड, ठीक है। इस डाउनवर्ड होने की वजह से इसकी डायरेक्शन जो है हमको रेन कैसी दिखती है, नीचे आती हुई दिखती है, परपेंडिकुलर टू दी अर्थ, इस तरीके से, ठीक है। अगर मैं बात करूं मैं अपनी पोजीशन में यहाँ कंडीशन में कैसी, रेस्ट में, तो इस कंडीशन में मुझे जो रेन दिखेगी वो दिखेगी कि वो परपेंडिकुलर बिल्कुल किसके, अर्थ के, ठीक है। एंगल कितना बना रही है, 90 डिग्री एंगल बना रही है, ठीक है। ये हो गया मेरा, अगर मैं कंडीशन कौन सी रख रहा हूं कि अपने आप को रेस्ट में रख रहा हूं और जो रेन है, जो रेन है वो कैसी है, मोशन में है, किधर की तरफ, डाउनवर्ड टुवर्ड्स अर्थ, ठीक है। बट अगर मैं अपनी बात करूं कि मैं एक मोशन स्टार्ट कर दूं, ठीक है, अपना कोई भी मोशन मतलब रेस्ट कंडीशन को हटा दूं, कोई भी मोशन क्रिएट कर दूं, तो उस कंडीशन में मुझे ये डाउनवर्ड या परपेंडिकुलर टू दी अर्थ नहीं लगेगी। मुझे लगेगा कि ये जो रेन्स की ड्रॉप है ये मेरी तरफ आ रही है इस तरीके से, ठीक। ये तो ये जो चेंज हुआ है कि जब रेस्ट में था तब तो ये डाउनवर्ड थी, परपेंडिकुलर थी, बट जैसे ही मैंने मोशन स्टार्ट किया तो इसकी डायरेक्शन टुवर्ड्स माई सेल्फ हो गई है, ठीक है। तो इसकी वजह से क्या हो गया कि मेरे मोशन के और जो रेन का मोशन था उन दोनों के बीच में एक रिलेशन क्रिएट हो गया जिसको बोलेंगे रिलेटिव वेलोसिटी। क्या बोलेंगे? रिलेटिव वेलोसिटी, ठीक है। तो इसी से देखेंगे कि रेनफॉल जब होती है तो उस कंडीशन में हमारे पास किस तरीके से कोई भी एंगल्स या फिर जो रिलेटिव वेलोसिटीज होती है उनकी वैल्यूज कितनी बनती है, ठीक है। इससे पहले हमें एक चीज और देखनी है कि कोई भी अगर दो मोशन हो रहे हैं, ठीक है, मान लो ये मान लिया मैंने कोई एक मोशन हो रहा है, तो इस मोशन की वजह से क्या इंपैक्ट पड़ेगा एक्सिस पे, ठीक है। हमने लास्ट वीडियो में देखा था रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर्स, ठीक है, कि किसी भी वेक्टर का इंपैक्ट एक्स एक्सिस पे या वाई एक्सिस पे कितना होता है, तो उसे हम कहाँ से देखते थे कि इसका इंपैक्ट देखते हैं यहाँ से, इसको बोलते थे हम ए एक्स, अगर ये वेक्टर है ए, इसको बोलते थे ए वाई। तो ए एक्स की वैल्यू जो निकलती थी वो निकलती थी magnitude of A vector and cos theta. A Y की वैल्यू जो बनती थी magnitude of A vector into sine theta. तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, मोशन इन अ प्लेन की बात हो रही है तो हम किसी भी वेक्टर्स को स्प्लिट कर लेंगे, रिजोल्यूशन कर लेंगे वेक्टर्स का, और उसी फॉर्म में हम क्या निकालेंगे, रिलेटिव मोशंस निकालेंगे, ठीक है जी। देखिए कोई एक वेक्टर है, वेक्टर, वेक्टर ए मान लिया मैंने, ठीक है, इसी के साथ कोई दूसरा वेक्टर लेता हूं मैं, मान लो वेक्टर बी, ये मान लिया वेक्टर बी, ठीक है। तो अगर मैं वेक्टर ए और वेक्टर बी का रिलेटिव मोशन निकालता हूं या रिलेटिव वेलोसिटी निकालता हूं तो मुझे एक लॉ फॉलो करना पड़ेगा जिसे बोलेंगे law of parallelogram, vector law of parallelogram. इसमें क्या होता था, लास्ट क्लास में हमने देखा था कि वेक्टर्स को हम किस तरीके से अरेंज कर लेंगे, एडजेसेंट साइड्स में अरेंज कर लेंगे एक पैरेललोग्राम के में, ठीक है। तो उससे जो रिजल्टेंट निकलेगा वही हमें क्या प्रोवाइड करेगा, रिलेटिव वेलोसिटी प्रोवाइड करेगा कि दो बॉडीज के बीच में जो रिलेशन है मोशन में उसकी वैल्यू, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच में कोई एंगल है जिसको बोल देंगे हम थीटा, ठीक है। अगर मैं बात करूं मुझे क्या निकालना है, रिलेटिव वेलोसिटी, तो मैं इस वेक्टर, वेक्टर बी का अपोजिट डायरेक्शन में वेक्टर फॉर्म कर लूंगा। ये आ गया वेक्टर we, नेगेटिव में, अपोजिट डायरेक्शन, ठीक है। अब अगर मैं बात करूँ यहाँ से भी इसका एक पैरेलल ड्रॉ कर लिया, ये रहा, ठीक है। वेक्टर ए का पैरेलल कहाँ पे आएगा, वेक्टर ए का पैरेलल आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो अगर ए वेक्टर और बी वेक्टर का मैं रिजल्टेंट निकालूं, जिसको मैं क्या बोलूँगा, रिलेटिव वेलोसिटी बोलूँगा, तो उसकी वैल्यू कहाँ पे आएगी, उसकी वैल्यू आएगी यहाँ से यहाँ, ये आ गई, ठीक है। तो इस कंडीशन में अगर मैं एंगल्स की बात करूँ वेक्टर ए की और वेक्टर बी की, तो एंगल्स जो बनेंगे वो कितने होंगे, थीटा तो ये है, ये पूरी लाइन 180 की होती है, ये थीटा है तो 180 माइनस थीटा क्रिएट हो जाएगा किसके बीच में, एंगल वेक्टर ए और वेक्टर बी के बीच में। ये जो वैल्यू है ये वाली, ये बोला जाएगा रिजल्टेंट, और इसको बोल देंगे हम angle alpha. Last parallelogram law में भी हमने यही चीजें देखी थी, रिजल्टेंट जो बनाता है वेक्टर ए के साथ तो वो होता है अल्फा, और ए और बी के साथ जो एंगल है वो यहाँ पे थीटा था, यहाँ पे कितना बना 180 माइनस थीटा। तो अगर मैं आर की बात करूँ कि आर की वैल्यू कितनी बनेगी, तो आर की वैल्यू क्या बनेगी, आर, वेक्टर आर, ठीक है। आर होता है मान लो Relative Motion, ठीक है, किसका, velocity of A with respect to B, तो इसकी वैल्यू बनेगी वेलोसिटी ऑफ, ठीक है ये आ गया velocity of A with respect to B, तो इसकी वैल्यू क्या निकलेंगी, velocity of A minus velocity of B in vector form. मतलब कि जिसकी वेलोसिटी हम देख रहे हैं किसके रेस्पेक्ट में देख रहे हैं, तो उस वेलोसिटी को जिसके रेस्पेक्ट में देख रहे हैं उससे क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। दूसरी velocity of B with respect to A की अगर मैं बात करूँ तो वैल्यू क्या आएगी मेरी, तो velocity of B minus velocity of A. ये होता है तरीका लिखने का कि एक बॉडी का जो Relative Motion है वो दूसरे के रेस्पेक्ट में कितना बैठेगा। तो ये पहली वैल्यू जो है वेलोसिटी ऑफ ए, मतलब कि ए का जो मोशन है विद रेस्पेक्ट टू बी, तो V A minus V B, और velocity of B with respect to A कितना बैठा कि velocity of B minus velocity of A in vectors form, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूँ कि रिजल्ट मैग्नीट्यूड कितना बैठेगा रिजल्टेंट का, तो रिजल्टेंट की वैल्यू क्या आएगी ये, ठीक है, रिजल्टेंट की वैल्यू आएगी हमारा, ये आ गया रिजल्टेंट, ठीक है, वेलोसिटी ऑफ ए का whole square, magnitude of velocity of A का whole square plus magnitude of velocity B का whole square plus two velocity A velocity B cos theta. ये मैं तब कर रहा था जब मेरे पास वेक्टर ए और वेक्टर बी में क्या निकल रहा था, एंगल थीटा। पर यहाँ पे जो एंगल्स की वैल्यू है या फिर जो वेक्टर्स की वैल्यू है वो क्या है, वेक्टर ए और वेक्टर बी, इनके बीच में एंगल कितना बना 180 माइनस थीटा। तो कॉस थीटा, थीटा की जगह क्या लूँगा मैं, 180 माइनस थीटा यहाँ यूज करूँगा मैं।
तो ये बन गया कॉस 180 माइनस थीटा। अगर मैं बात करूँ कॉस 180 माइनस थीटा की, कॉस 180 माइनस थीटा की, तो ये होता है कितना, माइनस कॉस थीटा। तो मैं इस वैल्यू को पुट करूँगा तो क्या बन जाएगा मेरा फाइनल वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, ये वी ए का स्क्वायर प्लस वी बी का स्क्वायर, ये क्या बन जाएगा माइनस कॉस थीटा, तो माइनस मैं आगे पुट कर दूँगा minus two V A V B cos theta. ये बन गया मेरे पास रिलेटिव वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो रिलेटिव वेलोसिटी क्या कहाँ निकाल दी हमने, मोशन इन अ प्लेन में, ठीक है जी। नेक्स्ट चलते हैं, हम रेनफॉल की कंडीशन देख रहे थे कि इस कंडीशन में रिलेटिव वेलोसिटी किसी भी पर्सन की with respect to the rain कितनी बैठेगी। देखिए रेन की डायरेक्शन क्या होगी, रेन की डायरेक्शन होगी डाउनवर्ड, तो ये मान लिया मैंने velocity of rain in vector form. मैं यहाँ से कैसे जा रहा था, मैं जा रहा था, मान लो मेरी डायरेक्शन है ये वाली, ठीक है, तो मेरी डायरेक्शन बैठी ये, ये आ गई वेलोसिटी ऑफ मैन, क्लियर, ठीक है। अगर मैं बात करूँ वेलोसिटी ऑफ मैन की और वेलोसिटी ऑफ रेन की, तो जब मैं मूव कर रहा था टुवर्ड्स रेन तो मुझे जो रिजल्टेंट दिख रहा था या जो रेन दिख रही थी वो कैसे दिख रही थी कि वो आ रही है इधर की तरफ ये, ठीक है। और इस कंडीशन को अगर मैं फुलफिल करूँ किसके according, law of parallelogram, vector law of parallelogram के अकॉर्डिंग, तो वीएम की वैल्यू मैं यहाँ पुट करूँगा ये वाली, तो ये आ जाएगा वीएम वेक्टर वीएम, वो भी नेगेटिव डायरेक्शन का, ठीक है। तो यहाँ पे एक कंडीशन क्रिएट होगी कौन सी, राइट एंगल ट्राइंगल की। तो यहाँ पे क्या है, ये बना मेरा रिलेटिव वेलोसिटी किसकी, मैन की with respect to rain, clear. या फिर हम इसको बोल सकते हैं rain with respect to man. दोनों कंडीशंस में अगर वैल्यू निकालूं मैं, velocity of rain with respect to man equals to क्या बैठेगा, we are minus V M, ठीक है। और अगर मैं वेलोसिटी निकालूं किसकी, मैन की विद रेस्पेक्ट टू रेन, तो इसकी वैल्यू क्या आएगी, velocity of man minus velocity of rain, ये, ठीक है। अगर मैं इसके मैग्नीट्यूड की बात करूँ, मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूँ तो इन दोनों के बीच में एंगल कितना बैठ रहा है, ये कितना है, ये भी 90 है, और यहाँ पे वैल्यू कितनी है, ये भी 90 है। तो मैं एक फॉर्मूला अभी पुट करके आया हूँ कि मैग्नीट्यूड इक्वल्स टू कितना होगा, V A square plus V B square plus, plus नहीं माइनस Minus two V A V B cos theta. ये था मैग्नीट्यूड ऑफ रिलेटिव वेलोसिटी। इस कंडीशन में अगर कॉस 90 की वैल्यू पुट करूँ तो कॉस 90 इक्वल्स टू क्या होता है, कॉस 90 इक्वल्स टू होता है जीरो। तो ये पूरी वैल्यू क्या बन जाएगी, ये बन जाएगी जीरो। तो ये जब जीरो बन गई तो फाइनल रिजल्टेंट कितना आया या रिलेटिव वेलोसिटी कितनी बनी, मैग्नीट्यूड ऑफ रिलेटिव वेलोसिटी, तो वो बन जाएगा वी ए का स्क्वायर प्लस वी बी का स्क्वायर। ये बन गई मेरी कंडीशन कब, रेनफॉल में रिलेटिव वेलोसिटी की। किसकी, relative velocity of man with respect to rain या relative velocity of rain with respect to man, उसका मैग्नीट्यूड हमेशा सेम आना है। बस कंडीशन क्या थी, हमें ये कॉस थीटा की वैल्यू रखनी थी। कॉस थीटा यहाँ पे थीटा इक्वल्स टू 90 आ रहा था, तो मैग्नीट्यूड में जब हमने वैल्यू रखी तो ये पूरा बन गया जीरो और बची वैल्यू क्या बची, V A square plus V B square. तो ये थी हमारी कौन सी, रेनफॉल की कंडीशन। नेक्स्ट है रिवर फ्लो, कि कोई भी एक रिवर है वो फ्लो कर रही है, ठीक है जी। जब कोई भी रिवर फ्लो करती है तो उसके जो फ्लोइंग वाटर होता है उसकी एक स्पीड होती है, ठीक है जी। तो हमने मान लिया कि रिवर फ्लो कर रही है इस डायरेक्शन में, ये हो गई डायरेक्शन, ठीक है। तो इसमें जो रिवर है उसकी एक वेलोसिटी होगी फ्लोइंग वाटर की, तो हमने मान लिया उसको वी आर। मैं मान लो मैं इस पोजीशन पे खड़ा हूँ, यहाँ पे ये रही पोजीशन मेरी, ठीक है। मुझे इस नदी को करना है पार, इस रिवर को करना है पार, तो मैं क्या कोशिश करूँगा यहाँ से यहाँ जाने की, ठीक है। तो मैं अपनी एक एक्चुअल वेलोसिटी रखूँगा कि मुझे एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट, एक एंड से दूसरे एंड तक जाना है। तो इस कंडीशन में मेरी वेलोसिटी रही होगी कुछ वी एम, ठीक है, वेलोसिटी ऑफ मैन, ठीक है। जब मैंने देखा, जब मैं यहाँ तैरना शुरू करा और उसके बाद जब मैं निकला तो मैं कहाँ पे पहुँचा, फाइनल इस पोजीशन पे पहुँचा, यहाँ पे मेरी फाइनल पोजीशन थी यहाँ पे, ठीक है। तो ऐसा एक्चुअल में हुआ कैसे कि मैं तो सीधा परपेंडिकुलर जा रहा था और यहाँ पे रिवर फ्लो कर रही थी अपनी डायरेक्शन में, तो उसने मुझे क्या है पुश करके अपनी एक्चुअल पोजीशन से थोड़ा डिस्प्लेस कर दिया, ठीक है। रिवर की कोई एक थिकनेस देख लो या फिर जो चौड़ाई होती है उसको देखेंगे तो उसको मान लिया हमने डी, ठीक है। तो ये जो फाइनल जो मैं वेलोसिटी से गया हूँ यहाँ पे, इसको मैं क्या बोलूंगा, velocity of man with respect to river, ये बोल दिया, या सिंपली इसको वी बोल देंगे हम, ठीक है। अब हमें क्या निकालना, हमें निकालना है इस वी की वैल्यू कितनी बैठेगी, इस वी की वैल्यू कितनी बैठेगी कि जो मैं फ्लो कर रहा था उस टाइम पे रिवर को, तो रिवर में जो वाटर जा रहा है और जो मेरी वेलोसिटी थी, तो उस कंडीशन में दोनों actual values final relative motion कितना निकला मेरा। तो वही सेम कंडीशन पहले वाली we resultant निकाल रहे हैं, कितना निकला V A V B square minus two V A V B cos theta वाला फॉर्मूला पुट करेंगे, ठीक है। थीटा की वैल्यू इस कंडीशन में अगर मैं रखूँ तो थीटा की वैल्यू यहाँ भी क्या होगी, 90 होगी। तो 90 होने की वजह से थीटा पूरा क्या हो जाएगा, जीरो, कॉस थीटा कॉस 90 हो गया जीरो, तो ये पूरी वैल्यू क्या बन जाएगी मेरी, जीरो बन जाएगी ये वाले, ठीक है। तो मेरा फाइनल मैग्नीट्यूड कितना निकला, फाइनल मैग्नीट्यूड निकला वी ए का स्क्वायर प्लस वी बी का स्क्वायर, ठीक है। तो relative velocity of man with respect to river कितना निकला, वी ए का स्क्वायर प्लस वी बी का स्क्वायर अंडर रूट में, ठीक है। अगर मैं इसकी बात करूँ कि रिलेटिव वेलोसिटी निकाल रहा हूँ मैं किसकी, ये रिलेटिव वेलोसिटी निकाल रहा हूँ किसके रेस्पेक्ट में, रिवर के रेस्पेक्ट में, तो वी एम मैन की निकाल रहा हूँ रिवर के रेस्पेक्ट में, तो V M minus V R मेरी वेलोसिटी आएगी इन वेक्टर फॉर्म। ये आ गई वेक्टर फॉर्म में, और ये क्या आ गई, सिंपल मैग्नीट्यूड आ गया वेलोसिटी का, ये आ गया मैग्नीट्यूड। क्लियर है जी, ठीक है। तो ये हमारी कौन सी कंडीशन थी कि जब हम रिवर फ्लो कर रहे, रिवर फ्लो कर रही है और कोई भी स्विमर कोशिश कर रहा है कि एक एंड से दूसरे एंड पे जाने के लिए, और उसकी कोशिश क्या है, उसकी कोशिश है कि वो शॉर्टेस्ट टाइम, कि अगर यहाँ से फ्लो करेगा वो तो उसे कितना टाइम लगेगा, उसे लगेगा स्मॉल टाइम, शॉर्टेस्ट टाइम, ठीक है जी। तो उस कंडीशन में हमारी मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी कितनी आई, v equals to under root V A square plus V D square. अगर मैं टाइम की बात करूं कि शॉर्टेस्ट टाइम निकला कैसे, कैसे निकालेंगे कि उसे शॉर्ट बहुत कम टाइम लगा है, ज़्यादा टाइम लगा है, तो उसका एक फॉर्मूला होता है जिसे हम बोलते हैं स्पीड। स्पीड इक्वल्स टू होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम, ठीक है। तो अगर मैं टाइम निकालूं तो टाइम की वैल्यू आ जाएगी मेरी time equals to distance upon speed. अब डिस्टेंस क्या थी, तो टाइम इक्वल्स टू आ गया, डिस्टेंस थी मेरी डी, ये वाली डिस्टेंस मैं यूज करूँगा डिस्टेंस, और वेलोसिटी क्या रही मेरी, वेलोसिटी रही v, ये रही, ठीक है, वेलोसिटी ऑफ स्विमर, या फिर इसको बोल देंगे हम मैन। तो ये आ गया हमारा टाइम कि कितना टाइम उसने कंज्यूम करा है एक जगह से दूसरी जगह जाने में, ठीक है। इसके बाद सेकंड कंडीशन देख रहे हैं कि ये तो हो गया शॉर्टेस्ट टाइम, अगर वो शॉर्टेस्ट पाथ यूज करे जाने के लिए तो उस कंडीशन में उसे रिलेटिव वेलोसिटी किस तरीके से निकालने में होगी, ठीक है। सेकंड कंडीशन आ गई when a swimmer tends to cross a river along a shortest path. तो एक रिवर दोबारा से ये हो गई रिवर, ठीक है, ये आ गई रिवर।
अब देखेंगे हम कि एक कोई पर्सन है, मान लो मैं ही खड़ा हूँ यहाँ पे, यहाँ, ठीक है। अगर मुझे पता है कि इसकी रिवर की ये डायरेक्शन है फ्लो की, रिवर फ्लो कर रही है इस डायरेक्शन में, और इसकी कोई वेलोसिटी है अपनी, वेलोसिटी ऑफ रिवर, ये होगी वेलोसिटी ऑफ रिवर। तो मैं अगर इस पॉइंट से इस पॉइंट पे जाऊँ, यहाँ से इस पॉइंट पे मुझे जाना है, तो ये क्या होगा, शॉर्टेस्ट डिस्टेंस। अगर मैं पहले इस पॉइंट से जा रहा था तो मैं कहाँ पहुँच रहा था, एक अलग ही पोजीशन पे पहुँच रहा था जो कि लॉन्ग पड़ रही थी, ठीक है। बट इस कंडीशन में मैं क्या करूँगा, मैं दिमाग लगाऊँगा और थोड़ा टेढ़ा चलूँगा, मतलब कि उस एक्चुअल पोजीशन से थोड़ा स्टार्टिंग की तरफ चलूँगा। मैं कोशिश करूँगा इधर जाने की, मैं पहुँच गया इधर। जब मैं फ्लो इधर की तरफ करूँगा तो मैं फाइनल देखूँगा कि मैं फाइनल कहाँ पे निकला, मैं फाइनल निकला यहाँ पे, मेरी फाइनल पोजीशन पहुंचेगी यहाँ। तो इस कंडीशन में बोलूँगा कि ये मैंने क्या करा है, शॉर्टेस्ट पाथ फॉलो करा है, ठीक है। तो अगर मुझे ये वैल्यू देखनी है तो मैं इसको माना था we are, अब इस कंडीशन में मैं अपोजिट डायरेक्शन में लूँगा इसको, ये हो गया वी आर, वो भी नेगेटिव डायरेक्शन, ठीक है। ये होगी हमारी वेलोसिटी किसकी, मैन की, ये होगी फाइनल we, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ वी की, मैग्नीट्यूड ऑफ we, ठीक है, तो यहाँ सिंपली मैं क्या करूँगा, एक फॉर्मूला होता है पाइथागोरस थ्योरम जो कि राइट एंगल ट्रायंगल में यूज होता है, तो मैं सिंपली उस वैल्यू को पुट कर दूँगा, ठीक है। मेरी वैल्यू क्या बैठेगी, ये देखिए वी वेक्टर कौन सा निकाल रहा था, वी एम निकाल रहा हूँ मैं, तो इसकी वैल्यू क्या बैठी, वी आर माइनस का, और ये बैठा वी वेक्टर प्लस का, तो ये फाइनल बन गई velocity of man with respect to river कितनी बैठी, वी माइनस वी आर, ये आ गई, ये आ गई वेक्टर फॉर्म में। अगर मैं मैग्नीट्यूड की बात करूँ तो सिंपली वही फॉर्मूला है, magnitude of velocity equals to आ जाएगा स्क्वायर, ठीक है। और मुझे क्या निकालना था, मुझे निकालना था वी एम, ये वैल्यू निकालनी थी, तो magnitude of V M equals to आ जाएगा final V square minus V R का स्क्वायर, ये है। ये आगे मेरी सिंप्लीफाई वैल्यू किसकी, magnitude of relative, magnitude of relative velocity, ठीक है जी। तो ये रिवर की सेकंड कंडीशन भी कंप्लीट हो गई, जिसमें क्या है, शॉर्टेस्ट पाथ यूज कर रहा है। शॉर्टेस्ट कौन सा था, ये डी था शॉर्टेस्ट पाथ, ठीक है। डिस्टेंस की बात करोगे तो टाइम तो वही कंज्यूम हो रहा है, पहला वाला formula T equals to D upon V use हो रहा था, ये, ये वाला T equals to D upon V M. यहाँ भी हम क्या करेंगे, T equals to D upon V use करेंगे, और यहाँ से डी निकल गया हमारा टी इंटू वी, ये आ गई शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, ये टॉपिक हो गया कंप्लीट। नेक्स्ट चलते हैं स्केलर प्रोडक्ट और डॉट प्रोडक्ट्स, ठीक है। इसके लिए एक चीज देखते हैं, हमने रेजोल्यूशन देखा था, रिजोल्यूशन ऑफ वेक्टर्स। तो हमने रिजोल्यूशन जब देखा था, किसी भी एक वेक्टर को माना कि ये है कोई ए वेक्टर ए, इसके कंपोनेंट्स बन रहे थे, ये बन रहा था ए एक्स, ये बन रहा था ए वाई। अगर मैं बात करता हूँ मोशन इन अ प्लेन की, तो मेरे पास दो सीधे सीधे सिंप्लीफाई वेक्टर्स आ जाएँगे। पर अगर मैं थ्री डी की बात करता हूँ तो मेरे पास तीसरा एक्सिस भी आएगा, और वो कौन सा होगा, जेड एक्सिस। तो एक्स, वाई और जेड एक्सिस को कंक्लूड करके क्या बोलते हैं हम, थ्री। तो जैसे दो एक्सिस में क्या है, दो वैल्यूज आ रही थी ए एक्स ए वाई, ठीक है, ऐसे ही थ्री डी की बात करूँ तो थ्री डी मोशन में क्या आ जाएगा, तीन एक्सिस क्रिएट हो जाएँगे, एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस। तो उसमें वैल्यूज भी कुछ इस तरीके से आएगी, ए एक्स, ए वाई और ए जेड। तो ये कंपोनेंट्स होते हैं, ठीक है, रेक्टेंगुलर कंपोनेंट्स होते हैं। तो ये हम यूज करेंगे कहाँ पे, किसको करने के लिए, स्केलर प्रोडक्ट को और डॉट प्रोडक्ट निकालने के लिए। तो डॉट प्रोडक्ट और स्केलर प्रोडक्ट का मतलब क्या होता है कि किसी भी एक क्वांटिटी को, कोई भी वेक्टर क्वांटिटी है, कोई वेक्टर क्वांटिटी दूसरी है, ठीक है, इनको हम क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ठीक है जी, क्या कर रहे हैं, मल्टीप्लाई कर रहे हैं। तो किसी भी दो वेक्टर्स को जब हम मल्टीप्लाई करते हैं तो उनके कुछ प्रोडक्ट्स निकलते हैं, ठीक है। अगर दो वेक्टर्स को मल्टीप्लाई करने के बाद उनके जो प्रोडक्ट निकले वो निकले स्केलर, तो उन्हें क्या बोलेंगे, स्केलर प्रोडक्ट, या फिर नाम दे देंगे डॉट प्रोडक्ट, ठीक है। अगर उन दोनों वेक्टर क्वांटिटी को मल्टीप्लाई करने के बाद क्या आ रहा है, एक वेक्टर क्वांटिटी क्रिएट हो रही है जिसकी डायरेक्शन कुछ अपो दोनों से अलग हो, ठीक है। तो उस कंडीशन में नेक्स्ट कंडीशन जो बनेगी वो बनेगी प्रोडक्ट, कौन सी, वेक्टर प्रोडक्ट, या फिर उसे बोलेंगे क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है। तो स्टार्टिंग करते हैं हम स्केलर प्रोडक्ट की। इसकी अगर डेफिनेशन देखें तो सीधा सीधा क्या है, the product of the magnitudes. किसके मैग्नीट्यूड, दो वेक्टर्स के मैग्नीट्यूड अगर आपस में मल्टीप्लाई करे जाते हैं और किसके साथ, कोसाइन की वैल्यू के साथ, ठीक है, तो उसी को हम क्या बोलते हैं, स्केलर प्रोडक्ट बोलते हैं। कि अगर मैं ए और बी को, वेक्टर ए और वेक्टर बी को मल्टीप्लाई कर रहा हूं किसके साथ, डॉट प्रोडक्ट के साथ, तो इसका रिजल्टेंट क्या निकलेगा, ए बी कॉस थीटा, ये निकलेगा, ठीक है जी। तो A dot B, vector A dot vector B equals to क्या बैठा, ए बी कॉस थीटा। ये आता है हमारा रिजल्टेंट, किसका, प्रोडक्ट का, ठीक है जी। तो स्केलर प्रोडक्ट में वैल्यू आती है कॉस के साथ, कॉस की कोई भी वैल्यू होगी तो वो डिफाइन कर देगी कि रिजल्टेंट की वैल्यू कितनी आएगी। देखते हैं इसे एग्जांपल से।
एक वेक्टर मानते हैं, मान लो वेक्टर ए, इसकी कोई वैल्यू दे रखी है two i cap plus three j cap plus four k cap. अच्छा, पहले जे आई जे के की और बता दूं मैं कि जो एक्सिस होते हैं, ये मान लो एक एक्सिस है, ये मान लो दूसरा एक्सिस है, ये मान लिया मैंने तीसरा एक्सिस है। ये होता है एक्स एक्सिस, ये होता है वाई एक्सिस और ये होता है जेड एक्सिस। ये थ्री डी की बात कर रहे हैं हम, थ्री डी की, ठीक है। तो इनकी डायरेक्शंस को जो डिनोट करते हैं, ठीक है, उनको बोलते हैं यूनिट वेक्टर्स। तो एक्स एक्सिस के लिए कौन सा यूनिट वेक्टर होता है? एक्स एक्सिस के लिए होता है आई, आई कैप, ठीक है। वाई किसके लिए हो? वाई के लिए होगा जे कैप, जेड के लिए होगा के कैप। ये आई जे और के जो है ये डायरेक्शन बताते हैं एक्स एक्सिस की, वाई एक्सिस की और जेड एक्सिस की। इनका नाम होता है यूनिट वेक्टर्स, ठीक है। लास्ट क्लास में भी हमने देखा था। और आई जे और के जो लिखे जाते हैं वो लिखे जाते हैं स्मॉल लेटर्स में, ठीक है। तो ये जो ए वेक्टर है इसका हमें कंपोनेंट अगर देखें, इसकी वैल्यूज देखें तो एक्स एक्सिस में, वाई में और जेड, ठीक है, तीनों एक्सिस में इसकी जो वैल्यूज है वो गिवन है, ठीक है। तो इसको अगर डिनोट करना होता है तो two comma three comma four, ये हो गया इसके पॉइंट्स जो किसी भी प्लेन में काम करते हैं, ठीक है। कोई दूसरा वेक्टर देख लिया, वेक्टर बी, इसकी वैल्यू मान लो i cap plus two j cap plus three k cap, ये हो गया कोई दूसरा वेक्टर। अगर मुझे क्या निकालना है, इनका प्रोडक्ट निकालना है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, स्केलर प्रोडक्ट निकालना है तो डॉट प्रोडक्ट कर दूंगा इसका। तो A dot B, A dot B का भी फॉर्मूला देखा था, कितना बैठा था, ए बी कॉस थीटा, ठीक है। अब ए और बी कॉस थीटा, इसमें एंगल्स कितने क्रिएट हो रहे हैं वो भी वैल्यू हमें देखनी पड़ेगी। तो मैं ए बी की अगर बात करूं तो ए बी की बात करूं तो ए की वैल्यू क्या बैठी, two i cap plus three j cap plus four k cap, ठीक है। और दूसरी वैल्यू थी बी की, ये थी i cap two j cap plus three k cap. अब मैं इन दो वैल्यूज को आपस में कंपेयर करूंगा, इनको आपस में और इनको आपस में। देखिए अगर मैं बात करूं आई और आई की, ठीक है, आई एक्सिस मतलब कि एक्स एक्सिस और एक्स एक्सिस के बीच में कितना एंगल, थीटा इक्वल्स टू आ गया जीरो, ठीक है। I डॉट आई की अगर बात करूं मैं तो थीटा इक्वल्स टू जीरो। ऐसे ही जे डॉट जे की बात करूं तो theta equals to zero, K dot K की बात करूं तो थीटा इक्वल्स टू जीरो। और तीनों कंडीशन में जो थीटा इक्वल्स टू जीरो आएगा तो इसकी वैल्यू क्या बन जाएगी, वन वन वन।
अब दूसरी कंडीशन क्या करता हूं मैं, आई की डॉट प्रोडक्ट करता हूं जे के साथ, तो इस कंडीशन में थीटा की वैल्यू क्या आएगी, 90। या आई की मैं के के साथ करता हूं तो भी क्या आई वैल्यू 90, या फिर जे की के के साथ डॉट प्रोडक्ट करता हूं तो भी क्या आई वैल्यू 90। और हमें पता है कि कॉस 90 की वैल्यू क्या होती है, जीरो होती है। तो इस कंडीशन में ये भी जीरो, ये भी जीरो, ये भी जीरो, ठीक है। तो मुझे पता चल गया कि आई की वैल्यू आई के साथ, जे की वैल्यू जे के साथ और के की वैल्यू के के साथ ही यूज हो सकती है। तो मैं क्या करूंगा, टू आई पे कुछ नहीं है तो इसको मान लूंगा मैं वन, ठीक है, टू वन जा टू। दूसरा है थ्री और टू, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स, और फोर और थ्री, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ये आ गया ट्वेल्व। तो six plus two eight, eight और ट्वेल्व ये हो गया ट्वेंटी। तो मेरा जो प्रोडक्ट आया वेक्टर ए और वेक्टर बी का जो प्रोडक्ट आया वो आया ट्वेंटी यूनिट्स। ट्वेंटी यूनिट्स क्या है, इसमें किसी भी पर्टिकुलर डायरेक्शन की बात नहीं हो रही है, तो हम क्या बोलेंगे कि ट्वेंटी यूनिट्स क्या आ गया, एक स्केलर प्रोडक्ट आ गया। क्या आ गया, स्केलर प्रोडक्ट आ गया, ठीक है जी। अब एक एग्जांपल और देखते हैं इसका। कोई वेक्टर ए है जिसकी वैल्यू मान लो three I cap minus four J cap, ठीक है। कोई वेक्टर बी है, इसकी वैल्यू मान लो two I cap plus four K cap, ठीक है। तो इनका अगर हम क्या निकालेंगे, डॉट प्रोडक्ट निकालेंगे, तो कितनी वैल्यू बनेगी, dot product of vector A and vector B. तो vector A dot vector B जब मैं यूज करूंगा तो मैं क्या करूंगा, ए बी कॉस थीटा, ठीक है जी। अब आई आई के साथ, ठीक है, थ्री टू जा सिक्स, सिक्स आ गया। फोर, फोर किसका है, जे का है, और इसमें तो जे है ही नहीं, तो फोर की मल्टीप्लाई किसमें करूं मैं, इसको मैं मान लूंगा कि प्लस जीरो जे कैप, ठीक है। माइनस फोर की जीरो में मल्टीप्लाई हुई तो कितना आया, जीरो। सेम कंडीशन यहाँ पे के वैल्यू दे रखी है, यहाँ पे के नहीं है, तो मैं क्या पुट कर दूंगा, जीरो के कैप पुट कर दूंगा, तो इसकी वैल्यू भी क्या आई, जीरो। तो इसका जो रिजल्टेंट आया वो कितना आया, सिर्फ सिक्स आया, ठीक है। तो ये आगे मेरा क्या, ए डॉट बी, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं कौन से वेक्टर प्रोडक्ट्स पे। डॉट प्रोडक्ट देखा कि दो वेक्टर्स को मल्टीप्लाई कर रहे थे और हमारा आंसर क्या आ रहा था, एक स्केलर प्रोडक्ट बन रहा था। अगर मैं बात करूं वेक्टर प्रोडक्ट की, तो कोई भी दो वेक्टर्स को अगर मैं मल्टीप्लाई करूं और उसकी जो प्रोडक्ट बने या उसकी जो वैल्यू आए वो भी क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी आए, तो उसी को क्या बोलूंगा मैं, वेक्टर प्रोडक्ट बोलूंगा या फिर क्रॉस प्रोडक्ट बोलूंगा, ठीक है।
तो इसको डिफाइन कैसे करते हैं कि cross product of two vector is a single vector, मतलब कि जो रिजल्टेंट या प्रोडक्ट जो निकला है वो क्या आएगा, सिंगल वेक्टर आएगा, जिसका मैग्नीट्यूड किसके इक्वल होगा, प्रोडक्ट के इक्वल होगा, मैग्नीट्यूड ऑफ टू वेक्टर्स, और उसके साथ क्या ऐड ऑन हो जाएगा, साइन ऐड हो जाएगा। साइन मतलब साइन थीटा, ठीक है। लास्ट में जो हम यूज कर रहे थे इस कंडीशन में कॉस की वैल्यू, तो इसमें क्या है कि अगर मैं थीटा की वैल्यू चेंज करता जाऊंगा, जीरो मानू, थर्टी, सिक्सटी या नाइन्टी, तो उसके अकॉर्डिंग क्या है इनकी वैल्यूज भी चेंज होगी, जो कि हम स्केलर प्रोडक्ट और डॉट वो वेक्टर प्रोडक्ट्स के बाद एक बार वैल्यू रख के देखेंगे। आते हैं यहाँ पे, ठीक है, ठीक है। वेक्टर प्रोडक्ट को हम समझेंगे एग्जाम्पल के बेसिस पे। कोई वेक्टर ए है जिसकी वैल्यू है three I cap plus four J cap plus two K cap, ठीक है। कोई वेक्टर बी है, इसकी वैल्यू मान लो four I cap two J cap और के कैप, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं वेक्टर प्रोडक्ट की, तो vector A cross vector B, इसकी वैल्यू किस तरीके से आएगी, ए बी साइन थीटा। ये वैल्यू निकल के आएगी किसकी, क्रॉस प्रोडक्ट की, ठीक है। तो इसमें अगर वेक्टर फॉर्म में मैं करके भी देखूं, ये क्या है, मान लो वेक्टर ए है, ये मान लिया मैंने वेक्टर बी, ठीक है, ये हो गया थीटा। तो बी का इंपैक्ट कितना है ए के ऊपर, या फिर ए का इंपैक्ट कितना है बी के ऊपर, ये रिजल्टेंट मुझे वही शो करेगा, ए बी साइन थीटा, ठीक है। अब इसमें साइन थीटा की वैल्यू जितनी रखोगे, zero, thirty, forty five, ninety, one eighty, ठीक है, वही हमें वैल्यू क्या दे देगा, रिजल्टेंट की वैल्यू दे देगा ए क्रॉस बी की, ठीक है। अगर मैं साइन जीरो रखता हूँ, साइन जीरो का मतलब, साइन जीरो का मतलब हो गया जीरो, तो रिजल्टेंट कितना आया zero. When theta equals to zero, ठीक है, तो A cross B, vector A vector B का क्रॉस प्रोडक्ट करेंगे क्या आएगा, जीरो। अगर मैं ए क्रॉस बी करता हूँ किसमें, थीटा इक्वल्स टू नाइन्टी पे, तो सीधा सीधा क्या आ जाएगा, रिजल्टेंट आ जाएगा ए बी, ठीक है जी। तो इस तरीके से हम किसी भी वैल्यूज का रिजल्टेंट निकाल सकते हैं। इस एग्जाम्पल को सॉल्व करते हैं, ठीक है जी। ये रहा ए और बी है, ठीक है। तो जैसे हम लास्ट में देख रहे थे कि आई का आई के साथ, जे का जे के साथ, के का के के साथ, तो इसमें क्या रिलेशन बनेगा। अगर मैं आई कैप यूनिट वेक्टर की बात कर रहा हूं, आई क्रॉस आई, जे क्रॉस जे और के क्रॉस के, इन वेक्टर्स की बात करूं तो इनके बीच में एंगल्स क्या है, इन तीनों के बीच में एंगल थीटा इक्वल्स टू क्या बैठेगा, जीरो, और साइन जीरो की वैल्यू क्या होती है, जीरो, तो आई क्रॉस आई की वैल्यू क्या बनी, जीरो, जे क्रॉस जे की वैल्यू क्या बनी, जीरो, के क्रॉस के की वैल्यू क्या बनी, जीरो। ऐसे ही आई की अगर मैं मल्टीप्लाई करूं, आई क्रॉस जे, फिर जे क्रॉस के, के क्रॉस आई, ये रहा, ठीक है जी। तो आई और जे क्या बना देगा, के कैप। इसका मतलब अगर मैं एक डायरेक्शन के किसी वेक्टर को दूसरे डायरेक्शन किसी वेक्टर से क्रॉस मल्टीप्लाई करता हूं तो उसके साथ जो उसका रिजल्टेंट आया उसमें डायरेक्शन कौन सी आएगी, थर्ड डायरेक्शन क्रिएट हो जाएगी। आई को जे के साथ करा तो के, जे को के के साथ करा तो आई, ठीक है, और के को आई के साथ करा तो जे। इन तीनों कंडीशंस में थीटा की वैल्यू क्या थी, थीटा इक्वल्स टू था 90, और हमें पता है साइन 90 की वैल्यू क्या होती है, 1, ठीक है। सेकंड कंडीशन हम देखेंगे, अगर मैं जे को किसके साथ करूं, आई के साथ, या फिर के को किसके साथ करूं, जे के साथ, ठीक है, या फिर जे को किसके साथ करूं, आई को किसके साथ करूं, के के साथ, ये रहा, ठीक है। तो इस कंडीशन में वैल्यू आएंगी सेम, जे आई के, के आई, के जे आई, और ये आ गया जे के, आ गई जे के, ठीक है। बट अब कंडीशन क्या है कि जब आई को जे के साथ कर रहा हूं तो डायरेक्शन आ रही थी के, बट अगर जे को आई के साथ करूं तो डायरेक्शन के तो आएगी बट नेगेटिव वाली। सेम कंडीशन के को जे के साथ करी तो माइनस आई, ठीक है, आई को के के साथ करी तो माइनस जे। तो इस कंडीशन में क्या है, थीटा की वैल्यू चेंज हो चुकी है, ठीक है। इस कंडीशन में क्या हो रहा था कि हम कर रहे थे एक्स एक्सिस, मान लो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई, ये जेड, तो एक्स का वाई पे करा तो क्या आया, जेड, वाई का जेड पे करा तो क्या आया, एक्स। बट जब रिवर्स कर रहा था मैं कि वाई को मैं क्या कर रहा था, एक्स पे, तो डायरेक्शन आ रही थी जेड पर वो आ रही थी नेगेटिव। ऐसे ही एक्स को जेड के साथ करा मैंने तो क्या आया मेरा, नेगेटिव वैल्यू, और इसकी भी वैल्यू क्या आई, नेगेटिव। तो डायरेक्शन हो जाएगी अपोजिट, इसके अपोजिट हो जाएगी, ठीक है। तो ये भी थीटा 90 वाली ही कंडीशन क्रिएट हुई है, ठीक है। इसको बोलते हैं कौन सी, anti clockwise, anti clockwise direction. इसको क्या बोलेंगे, क्लॉकवाइज। तो क्लॉकवाइज में क्या होता है, क्लॉकवाइज में होती है वैल्यू क्या, नेगेटिव में, और एंटी क्लॉकवाइज में आती है डायरेक्शन पॉजिटिव वाली, ठीक है। अब आते हैं इसको सिंप्लीफाई करते हैं।
मान लो कोई ए वेक्टर और बी वेक्टर है और वो क्या है, परपेंडिकुलर एक दूसरे के, इस तरीके से, ठीक है, एंगल बन गया 90। तो इस कंडीशन में इसको ए वेक्टर और बी वेक्टर के मैग्नीट्यूड की बात करेंगे कितना आएगा, ठीक है। तो हमें पता है ए बी साइन थीटा। अब मैं क्या करूंगा, आई की आई के साथ करूंगा तो क्या है, मुझे पता है कितनी आएगी, जीरो आएगी, ठीक है। तो मैं आई को आई के साथ नहीं कर सकता, आई को किसके साथ कर सकता हूँ, जे के साथ, ठीक है। आई को जब जे के साथ करूंगा मैं, आई क्रॉस जे, तो डायरेक्शन क्या बनी, के। तो वैल्यू आ गई मेरी के कैप और थ्री टू जा सिक्स, सिक्स के कैप, ठीक है। फिर मैं क्या कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ आई को के के साथ, तो आई किसके साथ करी, के, तो वैल्यू क्या बनी मेरी, जे, ठीक है, और वो भी नेगेटिव, तो नेगेटिव जे, और वैल्यू क्या है, थ्री वन जा थ्री, तो माइनस का थ्री, ये आ गई वैल्यू, ठीक है। तीसरी वैल्यू, अच्छा ये तो हो गई आई कंप्लीट। फिर आते हैं जे पे, जे की अगर आई के साथ करी मैंने, जे की आई के साथ, जे क्रॉस आई, तो मेरी वैल्यू बनेगी माइनस का के, ठीक है। तो जे की आई के साथ करी फोर फोर जा सिक्सटीन, तो वैल्यू आ गई मेरी माइनस का सिक्सटीन के कैप, क्लियर। फिर मैं जे को जे के साथ करूंगा तो जीरो, फिर आऊंगा जे को के के साथ, तो जे को अगर के के साथ करते हैं तो डायरेक्शन आती है आई, ये लिख दिया मैंने आई, तो कितना थ्री वन जा थ्री, ये आ गई थ्री, ठीक है। फिर अब बचा है के, तो के को मैं क्या करूंगा, के को आई के साथ करूंगा, तो के ये रहा, के आई के साथ करा तो बना, आई को के के साथ करा माइनस जे, पर के को आई के साथ करूंगा तो प्लस का जे, ये बन जाएगा प्लस का जे, तो टू फोर जा एट, एट जे कैप, ठीक है। फिर के को जे के साथ करा तो के और जे कहाँ पे है, के ये रहा, जे के बनता है आई, पर अगर के और जे की बात करूं तो क्या बनता है, माइनस का आई, तो के को जे के साथ करा टू टू जा फोर, तो बना माइनस का फोर आई कैप। अब मैं सारी वैल्यूज को प्लस कर लूंगा अकॉर्डिंग टू देयर डायरेक्शन, ये है आई और ये है आई, तो थ्री माइनस फोर, तो ये बना माइनस आई कैप, ठीक है। फिर है जे की बात, ये है जे, ये है जे, तो eight minus three, eight minus three क्या है, प्लस का फाइव जे कैप प्लस, ठीक है। के की बात हो रही है सिक्स और ये हो गया सिक्सटीन, तो सिक्सटीन में से सिक्स गया माइनस का टेन, तो ये बैठ गया माइनस का टेन के, ठीक है। तो ये क्या आ गई मेरे पास वैल्यू, ये वैल्यू आ गई मेरे पास ए क्रॉस बी की, ये आ गया इसका result minus I cap plus five J cap minus ten K cap. तो ये आ गया फाइनल प्रोडक्ट, ठीक है जी। तो इसको बोलते हैं हम क्या, वेक्टर प्रोडक्ट। अब एंगल्स की बात और देख रहे थे हम, theta equals to zero degree पे और थीटा इक्वल्स टू 90 डिग्री पे डिफरेंसेस देखेंगे डॉट में और वेक्टर में। तो ए डॉट बी, तो इसमें क्या होता है, ए बी कॉस थीटा, और कॉस थीटा की वैल्यू जीरो, तो ये आ जाएगा मेरा A B cos zero degree, और कॉस जीरो कितना होता है, कॉस जीरो होता है वन। तो मेरा ए डॉट बी कितना निकल के आया, ए डॉट बी निकल के आया मेरा ए बी। अगर मैं बात करूं किसकी, क्रॉस की, ए क्रॉस बी, तो इसमें वैल्यू आएगी मेरी ए बी साइन थीटा, और साइन जीरो की वैल्यू कितनी होती है, साइन जीरो की वैल्यू होती है जीरो। तो इस कंडीशन में A cross B, A cross B equal क्या आ गया मेरा, जीरो आ गया। तो मुझे पता है थीटा इक्वल्स टू जीरो पे ये क्या है, ये है डॉट प्रोडक्ट, ये क्या है, ये है क्रॉस, क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है। डॉट प्रोडक्ट का मैग्नीट्यूड आ जाएगा मैक्सिमम और क्रॉस का क्या आ जाएगा मिनिमम, मतलब कि जीरो आ जाएगा, ठीक है। 90 डिग्री पे बात करूं तो A dot B, A B cos 90 degree, cos 90 की वैल्यू क्या होती है जीरो, तो ए डॉट बी कितना आया 90 पे, ए डॉट बी की वैल्यू आ गई जीरो। बट अगर मैं किसकी बात करूं, क्रॉस की, ए क्रॉस बी, तो ए क्रॉस बी क्या आ गया, ए बी साइन 90, और साइन 90 हमें पता है कितना होता है, साइन 90 होता है 1, तो साइन 90 इक्वल्स टू आ जाएगा 1, तो ए क्रॉस बी आ गया ए बी, ठीक है जी। तो ये हम देख सकते हैं किसी भी डॉट प्रोडक्ट को या क्रॉस प्रोडक्ट को एक दूसरे से अपोजिट चलते हैं, ठीक है। इनके पास क्या है, क्रॉस प्रोडक्ट के पास डायरेक्शन भी होती है, पर डॉट प्रोडक्ट के पास डायरेक्शन नहीं होती, तो इनको हम क्या बोलते हैं, स्केलर प्रोडक्ट भी बोलते हैं, स्केलर प्रोडक्ट। यहाँ पे वेक्टर प्रोडक्ट ये रहा, ठीक है जी। तो ये हो गए हमारे डॉट प्रोडक्ट और क्रॉस प्रोडक्ट, ठीक है। आज की वीडियो में इतना ही छोड़ते हैं, अगली वीडियो में देखेंगे मो-, प्रोजेक्टाइल मोशन, ठीक है, और जो भी उसके न्यूमेरिकल है, एग्जांपल्स है, वो भी देखेंगे उस वीडियो में, ठीक है। Thank you.